Hello friends, career point education के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर आपका स्वागत है। जैसा कि आपको थंबनेल में दिख रहा होगा कि हमारी जो क्लास है ये NCL recruitment exam पर बेस्ड है, कि उसमें हमने बताया था कि जो सिलेबस दे रखा है कॉमन रिटन टेस्ट का, उसके सिलेबस के अकॉर्डिंग हम इसको यहाँ पर उसके क्वेश्चंस को कवर करेंगे। पहली क्लास में हमने elementary knowledge of diesel engine, petrol engine का जो पहला टॉपिक है फंक्शंस ऑफ इंजन, <clears throat> उसको कवर किया था। आज की क्लास में cooling system of engine को हम यहाँ पर कवर करेंगे। इंजन का शीतलन से संबंधित जो भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, परीक्षा में आ सकते हैं हमारे NCL recruitment exam में, उसको हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारी क्लास में हैं। इससे पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, bell icon प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। ओके, चलिए देखते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। <clears throat> पहला क्वेश्चन दे रखा है, इंजन में पर्याप्त कूलिंग ना करने से कौन-कौन सी समस्याएं आ सकती हैं। तो जो हमारा इंजन होता है उसको अगर हम अच्छे से कूल ना करें या फिर शीतलन ना करें तो कौन-कौन सी प्रॉब्लम हो सकती है। पहला दे रखा ऑप्शन में पिस्टन का टूटना, इंजन की नॉकिंग, बियरिंग की खराबी, और चौथा ऑप्शन दे रखा उपरोक्त सभी। तो अगर हम इंजन को पर्याप्त कूल ना करें तो ये तीनों समस्याएं आ सकती हैं। पिस्टन भी टूट सकता है, इंजन की नॉकिंग भी हो सकती है, बियरिंग की खराबी भी हो सकती है। ठीक, तो इसका सही आंसर क्या होगा हमारा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। <clears throat> हीटर कोर में लगा होता है, हीटर कोर में क्या चीज़ें लगी होती हैं पूछ रहा है। ट्यूब लगा होता है, फिन्स या फिर टैंक्स। चौथा ऑप्शन दे रखा है उपरोक्त सभी। तो जो हीटर कोर होता है, सिंपल सी बात है कि जो वाटर कूलिंग इंजन होता है उसमें हीटर कोर एक छोटा रेडिएटर होता है। ठीक, इसमें ट्यूब, फिन्स और टैंक्स तीनों चीज़ें होती हैं और यह डैश पैनल के नीचे लगा होता है। ठीक, जहाँ से क्या होती है, जो एयर होती है वो कोर फिन्स के माध्यम से अंदर आती है और वाहन के इंटीरियर में भेज दी जाती है। तो जो हीटर कोर होता है उसमें ये तीनों चीज़ें पाई जाती हैं, ठीक ना, ट्यूब भी, फिन्स और टैंक्स भी पाए जाते हैं। तो हमारा सही आंसर क्या होगा इसका ऑप्शन डी, ये सभी। <clears throat> क्लियर। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। फैन कहाँ लगा रहता है? जो इंजन में फ़ैन होता है वह कहाँ लगा होता है? तो ऑप्शन दे रखा है रेडिएटर के ऊपर, रेडिएटर के आगे या रेडिएटर के पीछे। चौथा ऑप्शन दे रखा है इनमें से कोई नहीं। <clears throat> तो जो फ़ैन होता है, तो एक्चुअल में ये जो फ़ैन होता है, ये जो हमारा रेडिएटर होता है ना, रेडिएटर के पीछे लगा होता है, ठीक, पीछे लगा होता है और यह उसी बेल्ट से चलता है जिससे वाटर पंप और जनरेटर चलता है। और यह रेडिएटर में होकर हवा खींचता है और इंजन के ऊपर फेंकता है। रेडिएटर से क्या हवा खींचेगा <clears throat> क्योंकि रेडिएटर में क्या पानी भरा होता है, तो वहाँ से क्या हवा क्या होगी, ठंडी होकर अंदर आएगी और इंजन के ऊपर फेंक देगा। जब गाड़ी हाई स्पीड से चलती है तो रेडिएटर से गुजरकर इंजन के ऊपर की हवा पर्याप्त मात्रा में जाती रहती है। ठीक, जब तेज़ी चलेगी तो आसानी से हवा पास होती रहेगी तो गाड़ी, लेकिन जब गाड़ी धीमी स्पीड में होती है तो कम हवा रेडिएटर से गुजरकर इंजन के ऊपर जाती है <clears throat> जिससे कूलिंग भली भांति नहीं हो पाता। तो इस समय क्या होता है, इस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए या फिर बोले तो जब गाड़ी धीमी स्पीड में चल रही होती है तो इंजन को ठंडा करने के लिए क्या किया जाता है, हम फ़ैन लगाते हैं, ठीक ना, ताकि वो क्या करे, रेडिएटर से होकर हवा को खींचे और फ़ैन के माध्यम से उसको गाड़ी के इंटीरियर में भेजता रहे, जिससे हमारा क्या होगा, इंजन ठंडा बना रहेगा। क्लियर। तो इसका सही आंसर क्या होगा, इंजन कहाँ वो फ़ैन कहाँ लगा होता है, रेडिएटर के, रेडिएटर के पीछे लगा होता है। क्लियर। सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। कूलिंग सिस्टम का प्रयोग किया जाता है इंजन का तापमान बढ़ाने के लिए, इंजन का तापमान कम करने के लिए, इंजन को कार्यकारी तापमान पर रखने के लिए, या फिर इनमें से कोई नहीं। <coughs> तो जो कूलिंग सिस्टम होता है उसका जो प्रयोग होता है वो इंजन को के कार्यकारी तापमान को बनाए रखने के लिए किया जाता है, ठीक ना। बड़े इंजनों में क्या होता है, जो वाटर कूलिंग सिस्टम, जो बड़े इंजन होते हैं उसमें वाटर कूलिंग सिस्टम का यूज़ किया जाता है। इसके लिए सिलेंडर के चारों ओर वाटर जैकेट बनाए जाते हैं। जो सिलेंडर होता है उसके चारों ओर क्या होते हैं, वाटर जैकेट बनाए जाते हैं, जिससे इस जैकेट के द्वारा क्या होता है, जल या वाटर फ्लो होता रहता है, ठीक है। लेकिन जो हमारे छोटे इंजन होते हैं उसमें वायु शीतलन सिस्टम यानी कि एयर कूलिंग सिस्टम का यूज़ किया जाता है। इसके लिए सिलेंडर के चारों ओर फिन्स लगाए जाते हैं, ठीक ना। जैसे आपने देखा होगा बाइक बाइक में क्या होते हैं, फिन्स लगे होते हैं, जिससे उसकी सतह का क्षेत्रफल बढ़ जाता है, उसका जो हमारा जो सतह का क्षेत्रफल होता है उससे बढ़ जाता है, जिसका उष्णा उष्मा स्थानांतरण की दर में ही वृद्धि होती है। तो कुल मिलाकर जो कूलिंग सिस्टम होता है उसका यूज़ किया जाता है इंजन को कार्यकारी इंजन के कार्यकारी तापमान को बनाए रखने के लिए कूलिंग सिस्टम का यूज़ किया जाता है। सही आंसर होगा ऑप्शन सी। क्लियर। चलिए देखिए अगले बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रेडिएटर में तांबे व पीतल की पतली पाइपें लगाई जाती हैं क्योंकि <clears throat> सस्ती होती हैं, उष्मा स्थानांतरण धीरे धीरे होता है, उष्मा स्थानांतरण जल्दी होता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो रेडिएटर में तांबे व पीतल की पतली पाइपें लगाई जाती हैं क्योंकि इन धातुओं का जो उष्मा चालकता होती है ना, उष्मा चालकता वो क्या होती है, बहुत ज़्यादा होती है, जिससे कारण उष्मा प्रवाह की दर भी उच्च होती है, उष्मा प्रवाह की दर उच्च हो जाती है, फलस्वरूप उष्मा का स्थानांतरण जल्दी होता है। तो क्या होता है, उष्मा का स्थानांतरण जल्दी होता है और इन धातुओं में क्या होता है, जंग नहीं लगता है, ठीक ना। जंग न लगने के कारण क्या होते हैं, बाहर में भी हल्के होते हैं, इसलिए रेडिएटर में जो तांबे और पीतल की पतले पाइपें पाई जाती हैं। तो कुल मिला के उष्मा स्थानांतरण जल्दी होने के कारण इसमें रेडिएटर में तांबे और पीतल की पतली पाइपें लगाई जाती हैं। क्लियर। सही आंसर होगा ऑप्शन सी। <clears throat> चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। रेडिएटर में पानी कम हो जाने का कारण है हेड गैस्केट टूटी होना, हेड गैस्केट का टूटा होना, कोर से लीकेज, हॉज पाइप से लीक होना, या फिर ये सभी। तो जो रेडिएटर में पानी कम हो जाता है उससे क्या कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि पहला तो यही हेड गैस्केट टूटी होना, ये भी एक रीज़न है, कोर से लीकेज ये भी रीज़न है, हॉज पाइप लीक होना ये भी रीज़न है। इसके अलावा वाटर ड्रेन प्लग लीक होना, वाटर ड्रेन प्लग का लीक होना, वाटर पंप से पानी का लीक होना, या फिर रेडिएटर में बहुत दिनों तक पानी ना डालना, ये सभी रीज़न है जिसके कारण क्या होता है हमारे रेडिएटर में पानी कम हो जाता है। तो हमारे इसमें सही आंसर क्या होगा, ये सभी, ऑप्शन डी सही होगा, ठीक ना। रेडिएटर पानी हो गया नहीं, ये सभी क्या रीज़न है।
चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। एंटी फ्रीज सॉल्यूशन का कार्य है, जो एंटी फ्रीज सॉल्यूशन होता है उसका क्या कार्य होता है? ऑप्शन दे रखा है रेडिएटर का पानी ठंडा करना, रेडिएटर के पानी को जमने से रोकना, रेडिएटर को पानी देना, या फिर ये सभी। तो <clears throat> क्या होता है कि जब हमारी जो क्लाइमेट होता है या वातावरण जो होता है जब बहुत ज़्यादा ठंडा होता है तो यह एक डर बना रहता है कि जो हमारा जो क्या होता है रेडिएटर में हमने पानी डाल रखा है वो क्या हो कहीं जम ना जाए। अतः इसको रोकने के लिए कुछ योजक शीतलक जल में मिलाए जाते हैं। क्या? कुछ एंटीफ्रीज सॉल्यूशन मिलाए जाते हैं जो इसके हिमांक को कम कर देते हैं, यानी हिमांक मतलब क्या, उनके फ्रीजिंग पॉइंट को कम कर देते हैं। ऐसे जो बोले सॉल्यूशन को क्या बोलते बोले जाएंगे, जमावरोधी, ठीक ना, बोलते बोल बोल सकते हैं हम इसका, फिर एंटी फ्रीज सॉल्यूशन बोल सकते हैं। तो ये जो एंटी फ्रीज सॉल्यूशन होते हैं ना वो क्या करते हैं, पानी को जमने से रोकते हैं। तो हमारा सही आंसर क्या होगा, उसका क्या कार्य होता है एंटी फ्रीज सॉल्यूशन का, पानी, रेडिएटर के पानी को जमने से रोकना। ठंडे स्थानों में जो रेडिएटर पानी होता है वो जमने ना पाए, इसलिए हम क्या करते हैं, एंटी फ्रीज सॉल्यूशन का यूज़ करते हैं। क्लियर। तो हमारा इसका सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी। क्लियर। चलिए बढ़ते हैं अगली क्वेश्चन की ओर। रेडिएटर प्रायः किस धातु से बनाए जाते हैं? तो जो हमारा गाड़ी में जो रेडिएटर हम यूज़ करते हैं उसको किससे बनाए जाते हैं? ऑप्शन दे रखा तांबा, पीतल, लोहा या फिर ए और बी दोनों। तो रेडिएटर प्रायः किससे बनाए जाते हैं? तांबा और पीतल, इन दोनों से बनाए जाते हैं, क्योंकि इन धातुओं की जो उष्मा चालकता होती है ना वो अधिक होती है, उष्मा का फ्लो ज़्यादा होता है और इसमें जंग भी नहीं लगता, भार में हल्के होते हैं। ये सभी रीज़न है जिसके कारण तांबा और पीतल का यूज़ करते हैं, ठीक ना। और एक चीज़ और कि तांबा रेडिएटर में जो जोड़ होता है ना <clears throat> जो भी जोड़ हम बनाते लगाते हैं तो उसको क्या करते हैं, शोल्डर के थ्रू बन लगाते हैं ताकि उनको आसानी से रिपेयर किया जा सकता है, मतलब उनको खोला और जोड़ा जा सके। तो कुछ ये रीज़न है कि जिसके कारण हम तांबा और पीतल का यूज़ क्या करते हैं, रेडिएटर बनाने में करते हैं। इसमें उसमें से चालकता ज़्यादा होती है, जंग नहीं रखती, भार में हल्के होते हैं और शोल्डर करके इनके जोड़ को खोला या जोड़ा जा सकता है। क्लियर। तो हमारा सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी, ए और बी दोनों। क्लियर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। <clears throat> कूलिंग सिस्टम का प्रयोग ना करने से कौन सा दोष आ जाता है? ठीक, अगर हम क्या करेंगे, शीतलन प्रणाली का या कूलिंग सिस्टम का यूज़ नहीं करेंगे तो कौन कौन सी प्रॉब्लम आ सकती है? प्री इग्निशन की प्रॉब्लम हो सकती है, डेटा डेटोनेशन की प्रॉब्लम हो सकती है, नॉकिंग की प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर ये सभी। क्लियर। तो अगर कूलिंग सिस्टम का हम यूज़ नहीं करेंगे तो कौन कौन सी प्रॉब्लम हो सकती है उसको देख लीजिए। पहली प्रॉब्लम तो यही है, प्री इग्निशन की प्रॉब्लम है, प्री इग्निशन की। दूसरा डेटोनेशन की भी प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक। तीसरा नॉकिंग भी हो सकती है, ठीक। चौथा क्या ऑप्शन हो सकता है, चौथा क्या प्रॉब्लम आ सकती है, वॉल्व, जो हमारा वॉल्व होता है वो भी जल सकता है। पांचवा रीज़न हो सकता है इंजन ओवर ओवर हीट हो सकता है, ठीक ना। इंजन क्या हो सकता है, ओवर हीट हो सकता है। लुब्रिकेंट सिस्टम भी फेल हो सकता है। छठवां रीज़न क्या हो सकता है, प्रॉब्लम आ सकती है कि छठवां कि लुब्रिकेंट सिस्टम जो है ना वो भी फेल हो सकता है। सातवां बोले तो इंजन भी ख़राब हो सकता है। तो कुल मिला के ये सभी दोष हमारे इंजन में आ सकते हैं अगर हम कूलिंग सिस्टम का प्रयोग नहीं करते। तो हमारा सही आंसर क्या होगा, ये सभी, ऑप्शन डी। क्लियर।
चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एंटी फ्रीज में क्या मिला होता है? अभी हमने बताया था कि एंटी फ्रीज का यूज़ कब करते हैं कि जब ठंडे प्रदेशों में हमारे जो रेडिएटर का पानी होता है वो जमने न पाए, उसके लिए क्या करते हैं, एक क्या एक कंपाउंड मिला के रखते हैं, एक एंटी फ्रीज सोल्यूशन मिला के रखते हैं। अब क्वेश्चन पूछ रहा है कि एंटी फ्रीज सोल्यूशन में होता क्या है, वो कौन सी चीज़ होती है। ऑप्शन दे रखा है ग्लिसरीन, एल्कोहल, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो कुल मिला के जो एंटी फ्रीज सोल्यूशन होता है ना, उसमें ये दोनों चीज़ें होती हैं, ग्लिसरीन और एल्कोहल दोनों होता है, ठीक, जो कि हमारे उसको पानी को रेडिएटर के फ्रीज होने से रोकते हैं। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। क्लियर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रेडिएटर साफ करने के लिए प्रयोग करते हैं, रेडिएटर को साफ करने के लिए क्या प्रयोग किया जाता है, कौन कौन सी मेथड यूज़ की जाती है? Reverse flushing, straight flushing, round flushing या फिर इनमें से कोई नहीं। <clears throat> तो जब रेडिएटर को साफ करते हैं ना, तो उसके लिए हम कौन सी मेथड यूज़ करते हैं? रिवर्स फ्लशिंग की टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं। इसका ऑप्शन सही होगा क्या? ऑप्शन ए। अब देख लेते हैं रिवर्स फ्लशिंग होता क्या है। तो इस प्रकार की फ्लशिंग में एक बार रेडिएटर का इसमें एक बार एक बार रेडिएटर की रिवर्स फ्लशिंग की जाती है, ठीक ना। हवा व पानी को रेडिएटर के आउटलेट पाइप से उच्च दाब पर भेजा जाता है, ठीक ना। हवा और पानी को रेडिएटर के जो आउटलेट आउटलेट पाइप होता है उसके उच्च दाब पर भेजा जाता है और इंजन से रेडिएटर में जाने वाले मार्ग पर एक हौज पाइप लगाकर कुछ देर सफाई की जाती है। दूसरे ओर से थर्मोस्टेट वाल्व को खोलकर हवा व पानी का दबाव के साथ वाटर जैकेटों में उल्टे बहाव से भेजा जाता है, ठीक। ये होती है रिवर्स फ्लशिंग। आई बात समझ में? हवा और पानी को रेडिएटर के आउटलेट पाइप से उच्च दाब पर भेजा जाता है, साथ ही साथ इंजन से रेडिएटर में जाने वाले मार्ग पर एक हौज पाइप लगा दिया जाता है और कुछ देर सफाई की जाती है। दूसरी ओर थर्मोस्टेट वाल्व को खोलकर हवा और पानी के दबाव के साथ वाटर जैकेटों में उल्टे बहाव के साथ भेजा जाता है। तो ये होता है क्या? रिवर्स फ्लशिंग। तो कुल मिला के रेडिएटर को साफ करने के लिए क्या करते हैं हम? रिवर्स फ्लशिंग का यूज़ करते हैं, ठीक ना, रिवर्स फ्लशिंग का यूज़ करते हैं। आई बात समझ में? चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। सिलेंडर के चारों तरफ एयर फिन्स बने होने से क्या होता है? जो हमारे इंजन में जो सिलेंडर होता है उसमें जो एयर फिन्स बने होते हैं उससे क्या होगा? हवा का क्षेत्रफल बढ़ जाता है, हवा का क्षेत्रफल कम हो जाता है, सिलेंडर तक हवा नहीं पहुंचती या इनमें से कोई नहीं। तो हमने इसके पहले बता चुका था बता चुका हूँ कि जो हमारे <clears throat> एयर कूल्ड सिस्टम होता है, कूलिंग सिस्टम होता है, उसमें क्या होता है, एयर फिन्स बने होते हैं, ठीक। एयर फिन्स बने होने से क्या होता है, जो हमारा <clears throat> हवा का क्षेत्रफल होता है ना वो बढ़ जाता है, ठीक। तो कुल मिला के सिलेंडर के सतह का क्षेत्रफल बढ़ाने के लिए सिलेंडर के चारों एयर फिन्स बनाए जाते हैं और अच्छे शीतलन के लिए धातु सतह का क्षेत्रफल जो वायु के संपर्क में आता हो वह बढ़ा देना चाहिए। इससे क्या होगा कि हमारा वो इंजन ठंडा बना रहेगा। कुल मिला के सिंपल सी बात है कि जो एयर फिन्स होंगे उनका एरिया ज़्यादा होगा, तो जब एरिया ज़्यादा होगा ना तो हवा इनसे टकराएगी तो क्या एरिया को ठंडा ज़्यादा करेगी। जब एरिया ठंडा ज़्यादा करेगी तो हमारे इंजन को वो आसानी से ठंडा बनाए रखेगी या फिर कुल मिला के कार्यकारी टेम्परेचर तक बनाए रहेगी, वर्किंग टेम्परेचर पर, ठीक ना। तो हमारे इसका सही आंसर क्या होगा, हवा का क्षेत्रफल बढ़ जाता है, ऑप्शन ए। <coughs> चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन।
एयर कूल्ड इंजन सिलेंडर के बाहर बनी पंक्तियाँ कहलाती हैं। तो एयर कूल्ड जो इंजन होते हैं उनके बाहर जो पंक्तियाँ बनी रहती हैं उनको हम क्या बोलते हैं? प्लेट बोलते हैं, कैम बोलते हैं, फिन्स बोलते हैं, इनमें से कोई नहीं। क्लियर? तो उनको क्या वर्ड यूज़ किया जाता है उसके लिए? फिन्स यूज़ किया जाता है। क्लियर? तो ऑप्शन सी सही होगा इसका, फिन्स। देखते हैं अगला क्वेश्चन। रेडिएटर में पानी कम हो जाने का कारण है। ठीक, तो जो हमारी गाड़ी में जो रेडिएटर होता है अगर उसमें पानी कम हो रहा है तो उसका क्या कारण हो सकता है? हेड गैस के टूटी होना, कोर से लीक लीकेज, प्री इग्निशन होना, ए बी दोनों। तो रेडिएटर पानी होने के कारण कौन कौन से हो सकते हैं? पहला कारण क्या? रेडिएटर कोर से लीकेज हो, ये रीज़न हो सकता है। इनलेट और आउटलेट पाइप का ढीला होना या ख़राब होना, इनलेट और आउटलेट पाइप जो होते हैं वो अगर ख़राब है या ढीला है तो उससे भी क्या होगा, पानी कम हो जाएगा। तीसरा रीज़न हेड गैस्केट जो है वो टूटी हो तो भी पानी गिर जाएगा। चौथा है क्या, वाटर ड्रेन प्लग, जो वाटर ड्रेन करने का प्लग होता है नीचे वो अगर लीक हो तो भी पानी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और पांचवा रीज़न क्या होगा, वाटर पंप का पानी, वाटर पंप से पानी लीक हो गया, या तो वाटर पंप से पानी लीक हो तो भी जो पानी हमारा जो सर्कुलेट हो रहा है वो भी क्या होगा, लीक होकर बाहर जा चला जाएगा और जिससे पानी कम हो जाएगा। तो कुल मिला के हमारी जो हमने यह बताया तो प्री इग्निशन रीज़न नहीं है। क्लियर? हेड गैस से टूटी होना ये भी रीज़न है और कोर से लीकेज हो ये भी रीज़न है। तो हमारा सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी, ए और बी दोनों। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। वाटर कूलिंग सिस्टम में सिलेंडर के चारों तरफ क्या बने होते हैं? देखिए अभी हमने थोड़ी देर पहले बताया था कि जो एयर कूलिंग सिस्टम होता है उसमें क्या बनाए जाते हैं, उसमें फिन्स बने होते हैं, ठीक ना। अब क्वेश्चन पूछ रहा है वाटर कूलिंग सिस्टम में सिलेंडर के चारों तरफ क्या बने होते हैं? वाटर जैकेट बने होते हैं, टेम्पर फिन्स बने होते हैं, खांचे बने होते हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो हमारे वाटर कूलिंग सिस्टम होता है उसके चारों तरफ क्या वाटर जैकेट बने होते हैं, ठीक, वाटर जैकेट बने होते हैं। सही आंसर होगा इसका ऑप्शन ए, वाटर जैकेट। चलिए अगला क्वेश्चन देखें। रिवर्स फ्लशिंग का उपयोग क्यों किया जाता है? तो अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि रेडिएटर साफ करना होता है तो हम क्या करते हैं, रिवर्स फ्लशिंग का यूज़ करते हैं। अब क्वेश्चन उसी को उल्टा पूछ रहा है कि रिवर्स फ्लशिंग का यूज़ क्यों करते हैं। तो यहाँ सिंपल सी बात, हमारा आंसर क्या होगा, रेडिएटर को साफ करने के लिए। और रिवर्स फ्लशिंग क्या होता है उसको हमने थोड़ी थोड़ी देर पहले उसको डिस्कस किया था। क्लियर? तो इसका सही आंसर क्या होगा, रेडिएटर को साफ करने के लिए, ऑप्शन बी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रेडिएटर कूलिंग पाइप किसके बने होते हैं? ठीक, रेडिएटर कूलिंग पाइप जो होते हैं वो किसके बने होते हैं? ऑप्शन दे रखा है एल्यूमिनियम, कॉपर, गैल्वेनाइज्ड आयरन या फिर स्टेनलेस स्टील के। तो रेडिएटर एक ऐसा उपकरण है या फिर ऐसा क्या बोलें, ऐसा डिवाइस है जो कूलिंग मीडियम के सरफेस एरिया को एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में बढ़ा देता है। ठीक, तो क्या होता है, कूलेंट वायु से इनडायरेक्टली संपर्क में आकर अपनी उष्मा को त्यागता रहता है हमारा कौन, इंजन। ठीक, इसके लिए रेडिएटर को ऐसे पदार्थ का बना होना चाहिए जो कि उष्मा का अच्छा चालक हो, इसलिए रेडिएटर को किससे बनाया जाता है, कॉपर का बनाया जाता है। क्लियर? तो कुल मिला के क्या होना चाहिए, सरफेस एरिया को एटमॉस्फेयर कॉन्टेक्ट में बढ़ाना चाहिए जिससे कि हमारे जो वायु के संपर्क में आ गए उसका जो हमारे इंजन है या फिर उसको ठंडा बनाए रखे। तो उसके लिए क्या होगा कि एक ऐसा उपकरण यूज़ किया जाए या फिर ऐसा धातु यूज़ किया जाए जो कि उसमें का अच्छा चालक हो, ठीक। और जब उसमें अच्छा चालक होगा तो उसके लिए हम कौन सी यूज़ करेंगे यहाँ पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग कॉपर का यूज़ करेंगे, क्लियर। तो हमारा सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी कॉपर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। वाहन में वाहनों में निम्नलिखित प्रकार के कूलिंग सिस्टम का प्रयोग किया जाता है। जो वाहन होते हैं उसमें किस प्रकार के एयर कूलिंग सिस्टम का यूज़ किया जाता है, वाटर कूलिंग सिस्टम का या फिर दोनों। तो सिंपल सी बात है, अभी हमने बताया कि एक तो एयर कूलिंग सिस्टम होता है, एयर कूलिंग सिस्टम, ठीक ना, जैसे कि हमारी मान ली बाइक, ठीक, उसमें क्या होता है एयर कूलिंग सिस्टम होता है, ठीक। इसके अलावा दूसरा जो बताया वाटर कूलिंग सिस्टम भी यूज़ किया जाता है वाहनों में, ठीक, किसका, वाटर कूलिंग सिस्टम का। तो वाटर कूलिंग सिस्टम जैसे कि बस, ठीक, तो इसमें क्या करते हैं हम वाटर कूलिंग सिस्टम का, जो हैवी वे हमारे व्हीकल हैं उसमें वाटर कूलिंग सिस्टम का, और जो हल्के व्हीकल हैं उसमें हम जैसे कि बाइक, उसमें क्या करते हैं हम एयर कूलिंग सिस्टम का यूज़ करते हैं। तो हमारा सही आंसर क्या होगा, उपरोक्त दोनों वाहनों में दोनों प्रकार के कूलिंग सिस्टम का हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक, ऑप्शन सी सही होगा इसका। चलिए आगे बढ़ते हैं। रेडिएटर में पानी का प्रवाह कैसे होता है, ठीक, तो रेडिएटर में पानी का प्रवाह कैसे होता है, सभी दिशाओं में होता है, अलग अलग दिशाओं में होता है, ऊपर से तली की ओर होता है या फिर दोनों ओर होता है। तो जो रेडिएटर होता है ना, रेडिएटर रेडिएटर कुछ ऐसा होता है, आपने देखा होगा, ठीक, और फिर पीछे उसकी क्या होते हैं, पाइप्स होते हैं। <coughs> तो इन पाइप से होते हुए पानी क्या होता है, ऐसा आता है और फिर ऊपर से तली की ओर आता है, ऊपर से तली की ओर आता है और फिर वो वापस जाता है, क्लियर। तो क्या होता है, यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है कि पानी किस दिशा में जाता है, सभी दिशाओं में जाता है, अलग अलग दिशाओं में जाता है, ऊपर से तली की ओर आता है या दोनों ओर। तो हमारा क्या हो रहा है, पानी कैसा आ रहा है रेडिएटर में, ऊपर से तली की ओर आ रहा है, क्लियर। तो सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी, ऊपर से तली की ओर। <clears throat> तो रेडिएटर कुल मिला के हम बोले तो दो भाग होते हैं, एक तो अपर जो ऊपरी भाग होता है उसको क्या बोलते हैं हम, अपर टैंक बोलते हैं, ठीक ना, अपर टैंक बोलते हैं, और निचले भाग को लोअर टैंक बोलते हैं, लोअर टैंक। और इनके बीच में दोनों ओर, इनके दोनों बीच, दोनों के बीच क्या होती है, एक ट्यूब लगी होती है, जिसके कारण क्या होता है, वाटर का फ्लो होता रहता है, क्लियर। चलिए ऑप्शन सी सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रेडिएटर पंप का कार्य है, जो रेडिएटर पंप होता है उसका क्या कार्य है, पानी को ठंडा रखना, पानी को उबलने से बचाना, पानी को परिचालित रखना या करना, इनमें से कोई नहीं। तो रेडिएटर पंप का कार्य इंजन सिलेंडर के चारों ओर बने वाटर जैकेट में, अब रेडिएटर में पानी का हम यूज़ कर रहे हैं तो पानी का यूज़ हो गया तो किसके लिए, रेडिएटर के उसके इंजन के चारों ओर क्या लगा होगा, <clears throat> सिलेंडर के वाटर जैकेट लगा होगा, ठीक ना, वाटर जैकेट लगा होगा। अब वाटर जैकेट से पानी गुजारने के लिए दाब डालता है, ठीक। तो रेडिएटर पंप का कार्य क्या होता है, इंजन सिलेंडर के चारों ओर बने वाटर जैकेट से पानी गुजारने के लिए दाब डालना और इंजन के जल को परिचालित रखना। अब पानी कैसे चलेगा, ये फ्लो कैसे होगा, जब उसके ऊपर कहीं से प्रेशर पड़ेगा, ठीक। तो रेडिएटर पंप का कार्य क्या होता है, पानी को परिचालित करना, ऑप्शन सी सही होगा इसका, ठीक। आई बात समझ में।
चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। किसी बस में रेडिएटर पंखा हवा को खींचता है, हवा को कैसे खींचेगा रेडिएटर बस में पंखा? तो बाएं से दाएं खींचता है, दाएं से बाएं खींचता है, आगे से पीछे खींचता है, या फिर <clears throat> ऊपर से नीचे से ऊपर खींचता है। तो किसी बस में रेडिएटर पंखा हवा को आगे से पीछे की तरफ खींचता है। कैसे? आगे से पीछे, जो रेडिएटर होता है ना, तो फ़ैन क्या होता है, उसके पीछे लगा होता है, फ़ैन पीछे लगा होता है। तो होता क्या है कि जब फ़ैन हवा को खींचता है तो आगे से पीछे की ओर खींचता है और उस हवा को फिर क्या करता है, इंजन के इंटीरियर में उसको फ्लो करता है। तो इससे क्या होता है, हमारा इंजन ठंडा बना रहता है। तो यहाँ ऑप्शन दे रखा है कि किसी बस में रेडिएटर पंखा हवा को खींचता है, तो ऑप्शन सही होगा आगे से पीछे की ओर खींचता है, ठीक ना। तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन सी, आगे से पीछे की ओर। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इंजन रेडिएटर में ताप निम्नलिखित के द्वारा स्थानांतरित होता है। तो रेडिएटर इंजन जो रेडिएटर होता है उसमें ताप किसके द्वारा स्थानांतरित होता है? कंडक्शन, कंडक्शन इसको बोल सकते हैं चालन, ठीक, हिंदी में इसको क्या बोलते हैं, चालन। दूसरा है रेडिएशन, ठीक ना। तीसरा कंडक्शन अथवा कन्वेक्शन दोनों, या फिर कंडक्शन रेडिएशन और कन्वेक्शन। कन्वेक्शन का मतलब होता है संवहन, ठीक, कन्वेक्शन मतलब होता है संवहन, रेडिएशन मतलब होता है विकिरण। तो जो हमारा इंजन रेडिएटर में ताप होता है किसके द्वारा स्थानांतरित होता है? कंडक्शन के द्वारा होता है, रेडिएशन के द्वारा होता है, कंडक्शन अथवा कन्वेक्शन के द्वारा होता है, फिर कंडक्शन रेडिएशन और कन्वेक्शन तीनों के द्वारा। तो इंजन रेडिएटर में जो ताप होता है वह कंडक्शन और कन्वेक्शन इन दोनों के द्वारा क्या होता है, ट्रांसफ़र किया जाता है। रेडिएटर पीतल का बनाया जाता है क्योंकि ये एक अच्छा चालक और जंगरोधी होता है, ठीक ना, स्टेनलेस होता है। तो हमारा सही आंसर क्या होगा इसका, ऑप्शन सी, कंडक्शन और कन्वेक्शन। क्लियर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यदि इंजन में पानी का स्तर कम रखा जाए तो क्या परिणाम हो सकता है? ठीक, इंजन अधिक गर्म होने से ब्लॉक हो सकता है, इंजन की नॉकिंग बढ़ सकती है, पिस्टन खराब हो सकता है या बियरिंग खराब हो सकता है। तो इसमें थोड़ा क्वेश्चन में मिस्टेक है, इसमें जो ये चार ऑप्शन दे रखे हैं ना, ये चारों ऑप्शन सही होंगे। पिस्टन भी टूट सकता है, ठीक ना, इंजन अधिक गर्म होने से ब्लॉक भी हो सकता है, बीयरिंग की खराबी भी आ सकती है, इंजन की नॉकिंग भी हो सकती है, ठीक। तो ये सभी रीज़न इसके सही होंगे। तो यहाँ पे ऑल ऑप्शन सही होना चाहिए, इसमें ऑप्शन में थोड़ी गलती है, all the above. Clear, option जो ई बना लीजिए, ऑप्शन ई सही होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इंजन की पर्याप्त कूलिंग ना करने से कौन सी समस्या आ सकती है? तो सारी क्वेश्चन दोबारा आ गया है। तो ऑप्शन दे रखा है प्री इग्निशन, नॉकिंग, सीजिंग, उपरोक्त सभी। तो अगर इंजन की पर्याप्त कूलिंग नहीं होगी तो ये सभी समस्याएं आ सकती हैं। उसमें शायद ऑप्शन दूसरे थे। तो प्री इग्निशन भी हो सकता है, नॉकिंग भी हो सकता है, सीजिंग भी हो सकती है, ठीक ना। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की ओर। <clears throat> वाटर कूलिंग सिस्टम में पानी के बहाव को नियंत्रित करने के लिए एक वॉल्व लगा होता है, इसे कहते हैं, इसे क्या कहते हैं? पंप, फिन्स, रेडिएटर या फिर थर्मोस्टेट वॉल्व। तो वाटर कूलिंग सिस्टम में पानी के बहाव को नियंत्रित करने के लिए एक वॉल्व लगाता है जिसे थर्मोस्टेट वॉल्व कहते हैं। क्या बोलते हैं? थर्मोस्टेट वॉल्व कहते हैं। वाटर कूलिंग सिस्टम में पानी हवा को नियंत्रित करने के लिए एक थर्मोस्टेट वॉल्व लगाया जाता है, जिससे वाटर कूलिंग परिस्थितियों में इंजन का कार्यकारी तापक्रम बना रहता है। ठीक ना, कुल मिला के इसका जो जो वर्किंग टेम्परेचर है वो भी बना रहना चाहिए। इसके लिए क्या जो वॉल्व यूज़ करते हैं इसको कौन सा यूज़ क्या बोलते हैं हम? थर्मोस्टेट वॉल्व कहते हैं। ठीक ना, <clears throat> ऑप्शन सही होगा इसका ऑप्शन डी। और एक ही और ये जो वॉल्व होता है ना, ये अपने आप कार्य करता है, अर्थात जब इंजन ठंडे इंजन को स्टार्ट करते हैं तो थर्मोस्टेट वॉल्व बंद रहता है और पानी को इंजन से रेडिएटर में जाने से रोकता है। आई बात समझ में, क्योंकि इंजन हमारा भी बंद है यानी कि ठंडा है, तो उसमें हमको पानी को रेडिएटर में जाने से रोकना है, है ना, इंजन से रेडिएटर में जाने से। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? थर्मोस्टेट वॉल्व सही होगा। क्लियर। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हवा ईंधन का मिश्रण जलने से सिलेंडर के अंदर का तापमान लगभग कितना हो जाता है? तो हवा ईंधन का मिश्रण जलने से सिलेंडर के अंदर का जो तापमान होता है ना, वो लगभग कितना हो जाता है? पच्चीस सौ, दो हज़ार पाँच सौ डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है। क्लियर, दो हज़ार पाँच सौ डिग्री सेल्सियस हो जाता है हमारे क्या सिलेंडर के अंदर का टेम्परेचर। सही आंसर क्या होगा? पच्चीस सौ डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन ए सही है। अन्य ऑप्शन दे रखे हैं ढाई सौ डिग्री सेल्सियस, पैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस या फिर तीन सौ पचास डिग्री सेल्सियस। तो ऑप्शन ए सही होगा, पच्चीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड। क्लियर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एयर कूलिंग निम्नलिखित में से किन कारकों पर निर्भर करता है? एयर कूलिंग हवा के संपर्क में सतह का क्षेत्रफल, हवा के बहने की दर, धातु की ऊष्मा चालकता या फिर उपरोक्त सभी सही हैं। तो जो एयर कूलिंग होगा उसमें कौन-कौन से हमारे जो फैक्टर हो सकते हैं? हवा से संपर्क में क्षेत्रफल का, हवा हवा के संपर्क में सतह का क्षेत्रफल, ये भी रीज़न हो सकता है। हवा के बहने की दर, ये भी रीज़न हो सकता है। धातु की ऊष्मा चालकता, ये भी सही हो सकता है। तो ये जो सभी ऑप्शन दे रखे हैं, चारों ऑप्शन, तीन ऑप्शन, ये सभी सही हैं। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किसमें एयर कूल्ड इंजन काम के लिए सर्वाधिक अनुपयुक्त है? ठीक है, ध्यान रखिएगा, अनुपयुक्त पूछ रखा है। एयर कूल्ड सिस्टम, तो एयर कूल्ड सिस्टम किसमें होगा? जो भारी वाहन होंगे उसमें काम नहीं करेगा। तो पानी खींचने में प्रयुक्त पंप इसमें काम कर सकता है, कार इसमें काम कर सकता है, बस और ट्रैक्टर, ये चार ऑप्शन दे रखे हैं। तो जो <clears throat> बस है ना, ये सर्वाधिक अनुपयुक्त होगा, क्योंकि जब बस बस क्या है, एक भारी वाहन है, इसे अधिक पावर की आवश्यकता होती है, इससे इंजन अधिक गर्म होता है। एयर कूल्ड होने से भारी इंजन पर्याप्त रूप से ठंडा नहीं हो पाता, जिससे इंजन की नॉकिंग और प्री इग्निशन, नॉकिंग और प्री इग्निशन जैसी दोनों प्रॉब्लम क्या हो सकती हैं, पैदा हो सकती हैं। तो इसलिए बस में एयर कूल्ड सिस्टम को क्या बोला हमने, अनुपयुक्त बोला। ठीक ना, इसके लिए क्या प्रयुक्त नहीं किया जा सकता। तो ऑप्शन सही होगा इसका ऑप्शन सी, बस।
चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन। रेडिएटर में पानी का प्रवाह होता है, ठीक, सभी दिशाओं में, तली से ऊपर की ओर, ऊपर से तली की ओर, ताली लिखा हुआ है, तली टाइपिंग मिस्टेक है, ऊपर से तली की ओर या दोनों ओर। तो जो हमारा रेडिएटर होता है ना, उसमें पानी का प्रवाह कहाँ से होता है? ऊपर से तली की ओर होता है। अभी हमने थोड़ी देर पहले बनाया था कि कुछ ऐसा रेडिएटर होता है, ठीक, और उसके पीछे क्या होते हैं, इस टाइप से पाइप लगे होते हैं, ठीक, इनलेट और आउटलेट। तो ऐसे पानी आता है और इस प्रकार से आउटलेट में होके बाहर जाता है। तो इस प्रकार से ऊपर से तली की ओर प्रवाहित होता है। क्लियर, सही आंसर होगा ऑप्शन सी। चलिए देखते हैं आज का अंतिम क्वेश्चन। ल्यूब ऑयल की सतह का पता लगाया जाता है, जो हमारे ल्यूब यूज़ करते हैं, ठीक ना, ल्यूब ऑयल, उसकी सतह का पता कैसे लगा सकता है कि कितनी ऊंचाई तक उसमें भरा हुआ है इंजन में? डायल गेज के द्वारा, डिपस्टिक के द्वारा, पता लगाने की कोई ज़रूरत ही नहीं है उसके, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो ल्यूब ऑयल होता है ना, उसके सतह का पता लगाने के लिए हम क्या करते हैं, डिपस्टिक का प्रयोग करते हैं। किसका? डिपस्टिक का यूज़ किया जाता है ल्यूब ऑयल की सतह का पता लगाने के लिए। क्लियर, सही आंसर होगा इसका ऑप्शन बी। चलिए, तो ये थी हमारी आज की क्लास। हमने इसके जो डीजल इंजन या फिर पेट्रोल इंजन है उसके कूलिंग सिस्टम को समझा कि कूलिंग सिस्टम में कौन कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकते हैं हमारे NCL exam के लिए, परीक्षाओं में आ सकते हैं, उसको हमने यहाँ पर देखा, उसके डिस्क्रिप्शन भी बताया आपको, चीज़ें बहुत सी क्लियर हो गई होंगी, ठीक ना। इसी प्रकार थ्योरी भी है। तो बने रहिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी बेनिफिट मिल सके हमारी क्लास का। मिलते हैं अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ में। आपके सिलेबस हम धीरे धीरे बढ़ रहे हैं आगे की ओर और कवर कराएंगे, तो बने रहिए हमारे साथ में। Okay, thank you.